नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्थापना दिवस पर Jharkhand को मिली सात हजार करोड़ की सौगात। Ranchi के मोराबादी मैदान में Jharkhand का स्थापना दिवस समारोह का आयोजन किया गया। समारोह में राज्यपाल रमेश बैस नहीं पहुंचे। इससे पहले राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का कार्यक्रम भी अपरिहार्य कारणों से स्थगित हो गया था। स्थापना दिवस समारोह के मौके पर Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने कई नई योजनाओं को सौगात राज्य की जनता को दी है। इनके साथ सात हजार करोड़ की तीन सौ उनहत्तर योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन भी किया गया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस मौके पर कहा है कि अब तक राज्य भगवान भरोसे था, अब जनता का आशीर्वाद रहा तो राज्य अपनी खुद की ताकत से बूते से खड़ा होगा। 15 नवंबर साल 2000 को नए राज्य के तौर पर अस्तित्व में आने वाला Jharkhand अब 22 साल का हो चुका है। Ranchi के मोराबादी मैदान में राज्य स्थापना दिवस समारोह का आयोजन किया गया। हालांकि ये आयोजन राज्यपाल रमेश बैस के समारोह में नहीं पहुंचने की वजह से भविष्य की राजनीति को लेकर चर्चा में आ गया है, लेकिन फिर भी स्थापना दिवस के मौके पर सौगातों की बारिश हुई है। cm Hemant ने राज्यवासियों को दिए कई तोहफे। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती और राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित मुख्य समारोह एक बार फिर ऐतिहासिक पल का गवाह बना, जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य और राज्यवासियों की उन्नति, खुशहाली और सशक्तिकरण के लिए कई योजनाओं की सौगात दी। इस योजनाओं के तहत राज्य के प्रतिभाशाली और मेहनतकश युवाओं को हुनरमंद बनाकर रोजगार और स्वरोजगार से जोड़ना है। इसके तहत सरकार द्वारा 18 से 35 वर्ष तक के युवाओं को निःशुल्क कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। युवाओं को गैर आवासीय प्रशिक्षण के लिए केंद्र आने जाने के लिए हर महीने एक हज़ार रुपये भी दिए जाएंगे। वहीं प्रशिक्षण के बाद सफल युवाओं को तीन माह के अंदर अगर नियोजन नहीं मिला तो उन्हें रोजगार प्रोत्साहन भत्ता के रूप में एक हज़ार रुपये प्रति माह मिलेगा, जबकि युवतियों, दिव्यांगों और परलैंगिकों को पंद्रह सौ रुपये प्रति माह मिलेगा। पाँच साल में Jharkhand के हर खेत में पहुंचेगा पानी। Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर cm Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य के हर खेत में अगले पाँच साल में पानी पहुंच जाएगा। उन्होंने कहा है कि 20 सालों तक Jharkhand के किसानों के खेतों तक पानी नहीं पहुंचा पाया। इसको लेकर हमने बड़े पैमाने पर योजनाएं बनाई है, काम भी शुरू कर दिया है। अगले पाँच साल में इस राज्य के हर खेत में पानी पहुंचेगा। वहीं राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि प्रखंडों में शिविर लगने के बाद अब गांव पंचायत में शिविर लगेंगे। अब अधिकारी आपके घर तक सरकारी योजनाओं को लेकर जाएंगे और उन योजनाओं से आपको जोड़ेंगे। उन्होंने कहा है कि गांव पंचायत में शिविर आयोजन कर 31 लाख किसानों का चयन किया जाएगा और उन्हें आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी।
नगर निकाय चुनाव को लेकर पलामू में राजनीतिक सरगर्मी तेज। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव को लेकर तैयारी चल रही है। पलामू जिला में मेदिनीनगर नगर निगम, विश्रामपुर नगर परिषद के अलावा हुसैनाबाद, छतरपुर एवं हरिहरगंज नगर पंचायत के चुनाव को लेकर प्रशासनिक तैयारी तेज हो गई है। निर्वाचन आयोग ने इन सभी नगर निकायों के वार्ड पार्षद पद का आरक्षण निर्धारित कर लिया है, लेकिन मेयर एवं अध्यक्ष पद का आरक्षण अभी तक निर्धारित नहीं हुआ है। पलामू में नगर निकाय चुनाव को लेकर राजनीतिक सरगर्मी तेज जोरों पर है। वैसे भी पलामू को Jharkhand राज्य की राजनीतिक राजधानी के रूप में भी माना जाता है। dumka शहर में 210 सीसीटीवी कैमरे से होगी निगरानी। Jharkhand की उपराजधानी dumka के हर कोने में अब पुलिस प्रशासन की निगाह बनी रहेगी और हर गतिविधियों पर पैनी नजर रखी जा सकेगी। राज्य स्थापना दिवस पर धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर dumka नगर परिषद शहरवासियों को सीसीटीवी कैमरे की सौगात दी है। 2.20 करोड़ रुपए की लागत से पूरे शहर को सीसीटीवी कैमरे से कवर करने की योजना का शुभारंभ किया गया। नगर परिषद अध्यक्ष श्वेता झा ने मंगलवार को dumka नियंत्रण कक्ष परिसर में इसका शिलान्यास किया। इस मौके पर उन्होंने बताया है कि जनवरी 2023 तक सारे सीसीटीवी कैमरे को लगा दिया जाएगा। इसकी मॉनिटरिंग नियंत्रण कक्ष से होगी और पुलिस प्रशासन चौबीस गुना सात पैनी नजर रखी जाएगी। आरटीआई कार्यकर्ता ने बीडीओ व पीडीएस डीलर के खिलाफ की शिकायत। धनबाद के बाघमारा थाना क्षेत्र के बड़ा पांडेडीह निवासी आरटीआई कार्यकर्ता जगत महतो ने बाघमारा बीडीओ सुनील कुमार प्रजापति एवं पीडीएस डीलर विनोद कुमार साहू के खिलाफ ऑनलाइन शिकायत दर्ज कराई है। इसमें उन्होंने गरीबों को मिलने वाले सरकारी अनाज की कालाबाजारी करने का आरोप लगाते हुए बाघमारा थाना में शिकायत की है। इसमें उन्होंने करीब बयालीस लाख रुपए के राशन का घोटाला करने का आरोप लगाया है। शिकायतकर्ता ने कहा है कि इसकी शिकायत बीडीओ से भी की गई थी, लेकिन उन्होंने इस मामले में कोई सुनवाई नहीं की। दोनों की मिली भगत से ये राशन घोटाला किया गया है। शिकायत के बाद बाघमारा पुलिस मामले की जांच करने में जुट गई है। आरटीआई कार्यकर्ता जगत महतो ने ऑनलाइन शिकायत में कहा है कि भीमक नाली पंचायत के लाभुकों को डीलर ने अप्रैल माह में अनाज का वितरण ई पॉस मशीन में अंगूठा लगवाने के बाद नहीं किया। वहीं कोरोना काल से अब तक लगभग आठ से दस माह का अनाज लाभुकों को नहीं दिया गया है। राज्य के हर प्रखंड में जल्द खुलेगा मॉडल स्कूल। राज्य की Hemant सरकार बेहतर कार्य कर रही है। राज्य के प्रत्येक प्रखंड में मॉडल स्कूल बनाया जाएगा, जहां निजी स्कूल से भी बेहतर शिक्षा व्यवस्था रहेगी, ताकि यहां के गरीब आदिवासी मूलवासी के बच्चे अच्छी तरह शिक्षा हासिल कर सके। यह बात राज्य के आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने कही। सरायकेला के टाउन हॉल में जिला प्रशासन द्वारा आयोजित परिसंपत्ति वितरण सह सांस्कृतिक कार्यक्रम को संबोधित कर मंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि धरती आबा ने आज़ादी की लड़ाई में अंग्रेजों के खिलाफ बिगुल फूंक कर अंग्रेजों के दांत खट्टे किए। वहीं आंदोलन के कारण ही आदिवासियों की रक्षा कवच सीएनटी एसपीटी एक्ट लागू कराया। साथ ही अलग राज्य आंदोलन की मांग उठी। अलग राज्य आंदोलन में कई लोगों ने शहादत दिए, तब जाकर यह राज्य मिला।
बिरसा मुंडा के वंशजों ने द्रौपदी मुर्मू का पांव धोया। भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी के उलिहातू में मंगलवार को पांव रखने के लिए भी जगह नहीं थी। बता दें, भावनाओं का ज्वार उमड़ रहा था। आज़ादी के बाद पहली बार किसी राष्ट्रपति के कदम यहां पड़े थे। बिरसा मुंडा के वंशजों ने उनकी खुले मन से अगवानी की। सुखराम मुंडा सबसे आगे थे। नजर पड़ते ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उनसे मुंडारी में पूछा, आम चिलका कैसे हैं आप? मुंडा ने भी जवाब देते हुए कुशल क्षेम पूछा। वंशजों ने कांसे की थाली में उनके पांव पखारे। बता दे, पारंपरिक रीति रिवाज से जेठा पाहन पूजा पाठ के लिए तैयार थे। जनेऊ धारण किए हुए सुखराम मुंडा के पुत्र जंगल सिंह मुंडा सबको चंदन का तिलक लगा रहे थे। वहीं पूजा पाठ के बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जब बाहर आई तो बिरसा के सारे वंशज मौजूद थे। मानव तस्करी की शिकार नाबालिग के साथ दिल्ली में दुष्कर्म। Jharkhand के पाकुड़ जिले की रहने वाली एक नाबालिग के साथ दिल्ली में दुष्कर्म का मामला सामने आया है। मामले का खुलासा तब हुआ जब नाबालिग दिल्ली से Ranchi लौटी। मामले को लेकर नाबालिग के बयान पर Ranchi के कोतवाली थाना के एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग यूनिट में एफआईआर दर्ज की गई है। बता दें, Jharkhand के पाकुड़ जिले की रहने वाली ग्यारह वर्षीय नाबालिग के साथ उस दौरान दुष्कर्म किया गया जब वह मानव तस्करी का शिकार होकर दिल्ली में रह रही थी। Jharkhand का सियासी पारा चढ़ा, बुधवार को बैठक। वर्तमान राजनीतिक हालात और ईडी की नोटिस को लेकर cm Hemant सोरेन ने मंगलवार देर शाम Jharkhand मुक्ति मोर्चा विधायक दल की बैठक की। मुख्यमंत्री आवास में अचानक बुलाई गई इस बैठक में शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो, मंत्री चंपई सोरेन, विधायक स्टीफन मरांडी, विधायक मेनक सरदार, विधायक समीर मोहंती, विधायक बैद्यनाथ राम सहित झामुमो के कई विधायक मौजूद थे। cm Hemant सोरेन के नेतृत्व में हुई इस बैठक में ईडी नोटिस के बाद उत्पन्न स्थिति पर विचार किया गया। बैठक में 16 और 17 नवंबर को झामुमो कार्यकर्ताओं के Ranchi में महाजुटान की भी चर्चा की गई। ईडी और केंद्र के खिलाफ एक बार फिर से महाजुटान की तैयारी। ईडी ने खनन लीज मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को 17 नवंबर को पूछताछ के लिए दफ्तर आने का दूसरी बार समन भेजा है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इसके बाद फिर से झामुमो के नेता और कार्यकर्ता Ranchi में महाजुटान की तैयारी में जुट गए हैं। यह और बात है कि पार्टी की ओर से इसकी अधिकृत जानकारी कोई नेता नहीं दे रहे, लेकिन अंदर ही अंदर यह तैयारी चल रही है। इसके पहले तीन नवंबर को ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन भेजा था, जिसके बाद मुख्यमंत्री की ओर से व्यस्त शेड्यूल का हवाला देकर समय की मांग की गई थी। वहीं तीन नवंबर को झामुमो के नेताओं का Ranchi में महाजुटान भी हुआ था। शिक्षक संघ ने प्रोन्नति दिए जाने का किया स्वागत। Jharkhand प्रगतिशील शिक्षक संघ के अध्यक्ष आनंद किशोर साहू, महासचिव बलजीत कुमार सिंह और मुख्य सलाहकार दिनेश कुमार शुक्ला ने कहा है कि प्रारंभिक शिक्षकों को प्रोन्नति दिया जाना आवश्यक है ताकि राज्य के सरकारी विद्यालयों को विभिन्न ग्रेडों के पदों सहित प्रधानाध्यापक के पद भरे जा सके और विद्यालय का संचालन बेहतर हो, साथ ही विद्यार्थियों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान किया जा सके। Jharkhand प्रगतिशील शिक्षक संघ के पदाधिकारियों ने राज्य के सभी जिला उपायुक्तों और जिला शिक्षा अधीक्षकों के अपेक्षा की है कि शिक्षा विभाग के निर्देश पर विधि सम्मत कार्य करते हुए शिक्षकों के विभिन्न ग्रेडों और प्रधानाध्यापक के पद को अविलंब भरा जाए। Ranchi की 6000 आदिवासी महिलाएं बनाएंगी आईफोन। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने मंगलवार को कहा है कि भारत में आईफोन बनाने के लिए एप्पल का सबसे बड़ा कारखाना बेंगलुरु में होसुर के पास स्थापित किया जा रहा है। इस कारखाने में करीब साठ हज़ार लोग काम करेंगे। वैष्णव ने आदिवासी गौरव दिवस समारोह में कहा है कि Ranchi और हजारीबाग के आसपास रहने वाली 6000 आदिवासी महिलाओं को आईफोन बनाने का प्रशिक्षण दिया गया है। केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि एप्पल का आईफोन अब भारत में बन रहा है। इसका देश में सबसे बड़ा कारखाना बेंगलुरु के पास होसुर में स्थापित किया जा रहा है। एक कारखाने में साठ हज़ार लोग काम करेंगे। उन्होंने कहा है कि इन साठ हज़ार कर्मचारियों में से पहले छः हज़ार कर्मचारी Ranchi और हजारीबाग के आसपास के स्थानों की हमारी आदिवासी बहनें हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दी बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि। भगवान बिरसा को श्रद्धांजलि देने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सुबह Jharkhand पहुंची थी। इसके बाद वो भगवान बिरसा मुंडा के जन्म स्थल उलिहातू के लिए निकल गई। इससे पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और राज्यपाल रमेश बैस ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को फूलों का गुलदस्ता देकर उनका स्वागत किया। आपको बता दें कि राष्ट्रपति श्री मुर्मू को वहां गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। इसके बाद वो उलिहातू गांव के लिए उड़ान भरी। वहां पहुंचकर उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा के प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। उनके साथ केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, सीएम हेमंत सोरेन और राज्यपाल रमेश बैस भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री 17 नवंबर को ईडी के सामने होंगे हाजिर। संताल में 100 करोड़ के अवैध खनन मामले में पूछताछ के लिए किए गए ईडी के समन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 17 के बजाय एक दिन पहले 16 नवंबर को ही पूछताछ करने के लिए ईडी को पत्र लिखा है। हालांकि ईडी ने तकनीकी कारणों से उनके पत्र को अस्वीकृत कर दिया है। इस पूरे प्रक्रम में ईडी 17 नवंबर को ही मुख्यमंत्री से पूछताछ करने के लिए तैयार है। बता दें, कुछ दिन पहले ही ईडी ने मुख्यमंत्री को दूसरा समन कर 17 नवंबर को पूछताछ के लिए बुलाया था। इसके पहले पहला समन कर उन्हें 3 नवंबर को हाजिर होने के लिए लिखा गया था। धन्यवाद।